Good morning, welcome to our YouTube channel AIMERS. दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे 26 जनवरी को किन किन लोगों से Padma award से सम्मानित किया गया। ठीक है, जैसा कि आप लोग जानते हैं 26 जनवरी को news की न्यूज़पेपर की छुट्टी रहती है, तो डाटा कलेक्ट नहीं हो पाता है। तो इसमें जो एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से आपके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नेम है हम वो लेकर के आए हैं। स्टार्ट करेंगे। देखिए बच्चों, गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर 25 जनवरी 2021 को पद्म पुरस्कार 2022 का घोषणा कर दिया गया था। इसके अंतर्गत किसी खास क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाले नागरिकों को तीन श्रेणियों में, जैसा कि आप इन तीनों श्रेणियों के नाम जानते हैं, Padma Vibhushan, Padma Bhushan और पद्म से सम्मानित किया जाता है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इस साल 128 पद्म पुरस्कार प्रदान करने को मंजूरी दे दी है। ठीक है, अगर आप लोगों से पूछा जाए, इस पे क्वेश्चन बन सकता है कि कितने पुरस्कार प्रदान करने को मंजूरी दी है, तो आपको याद रखना है 128। ठीक है, पहले हम लोग पढ़ेंगे Padma Vibhushan के बारे में। ये किन किन लोगों को दिया जाता है, तो बच्चों ध्यान से सुनिएगा कि ये सम्मान भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाला दूसरा उच्च नागरिक सम्मान है, जो देश के लिए असैनिक क्षेत्रों में बहुमूल्य योगदान के लिए दिया जाता है। यह सम्मान भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। इस सम्मान की स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। भारत रत्न के बाद यह दूसरा प्रतिष्ठित सम्मान है। ठीक है, ये कौन सा? Padma Vibhushan भारत का दूसरा उच्च नागरिक सम्मान है और इसकी स्थापना कब की गई थी? 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में। अब जानेंगे कि ये किन किन लोगों को दिया गया। तो बच्चों Padma Vibhushan सम्मान जो है ये चार लोगों को दिया गया है। आबू आत्रे कला के क्षेत्र में महाराष्ट्र में, राधे श्याम खेमका मरणोपरांत साहित्य के क्षेत्र में साहित्य और शिक्षा उत्तर प्रदेश से, जनरल बिपिन रावत सर जी को उत्तराखंड और कल्याण सिंह जी को लोक कार्यकर्ता थे ये उत्तर प्रदेश से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। आप लोग इनके नाम याद कर लीजिएगा, हालांकि और कोई पूछा जाए ना पूछा जाए, लेकिन बिपिन रावत सर का तो जरूर ही पूछा जा सकता है कि किस जगह से है, तो फिर आपको याद रखना है उत्तराखंड से। आगे बढ़ेंगे, अब हम लोग बात करेंगे Padma Bhushan के बारे में। तो यह देश का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, इसको भी बहुमूल्य योगदान के लिए दिया जाता है। भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाले अन्य प्रतिष्ठित पुरस्कारों में भारत रत्न, Padma Vibhushan और पद्म का नाम लिया जा सकता है। ये जानेंगे कितने लोगों को दिया गया है। ये गुलाम नबी आज़ाद लोक कार्यकर्ता जम्मू कश्मीर, विक्टर बनर्जी को कला के क्षेत्र में पश्चिम बंगाल, गुरमीत बाबा कला के क्षेत्र में पंजाब, राशिद खान कला के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश, देवेंद्र झझरिया खेल के क्षेत्र में राजस्थान। ऐसे बच्चों देख रहे हैं आप लोग कितने सारे नाम हैं। सत्यनारायण नडेला व्यापार के, व्यापार और उद्योग के क्षेत्र में कहाँ? अमेरिका। ऑल राइट, चलिए ये सारे नाम आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे। आगे बढ़ेंगे, Padmashri अवार्ड के बारे में जानेंगे। तो ये भारत सरकार द्वारा आमतौर पर केवल भारतीय नागरिकों को दिए जाने वाला सम्मान है। यह सम्मान जीवन के विभिन्न क्षेत्र जैसे कि कला, शिक्षा, उद्योग, साहित्य, विज्ञान, खेल, चिकित्सा, समाज सेवा और सार्वजनिक जीवन आदि के विशिष्ट योगदान को मान्यता प्रदान करने हेतु दिया जाता है। भारत के नागरिक पुरस्कारों का पदानुक्रम यह चौथा पुरस्कार है, ठीक है। दूसरा हम लोगों ने जाना था, आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइए कि भारत का दूसरा सर्वोच्च सम्मान कौन सा है। बच्चों टोटल 128 दिए गए हैं, ठीक है। तो सारे नाम तो अभी हम यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे जैसा कि, लेकिन आप लोग देख रहे हैं कि आपको नाम सारे मिल जाएंगे। तो पीडीएफ आपको जब मिलेगी तो उसमें ये सारे नाम आपको बहुत ही अच्छे से और बहुत ही ज़्यादा क्लियरिटी के साथ में मिलेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेंगे, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, ठीक है। एक दो नाम जान लेते हैं, जैसे कि डॉक्टर लता देसाई, इनको मेडिसिन के क्षेत्र में गुजरात में दिया गया है। डॉक्टर प्रो प्रोकर दास गुप्ता, इनको भी मेडिसिन के क्षेत्र में ब्रिटेन में दिया गया है। मालजी भाई देसाई, इनको लोक कार्यकर्ता गुजरात में। बसंती देवी, इनको सामाजिक कार्य के लिए दिया गया उत्तराखंड में। श्यामा मणि देवी, इनको कला के क्षेत्र में उड़ीसा में। ऐसे बच्चों आप लोग देख रहे हैं कुल 128 नाम है, ठीक है, जिनको कि अभी लेना बिल्कुल भी संभव नहीं है। तो आपको ये सारे नाम मिल जाएंगे पीडीएफ में, आप लोग आराम से पीडीएफ में ये सारे नाम देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। हालांकि सभी नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर कोई कोई है, जैसे कि ये कृषि के क्षेत्र में आ गया तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, अमाई महालिंग नाइक, इनको कृषि के क्षेत्र में कर्नाटक पे दिया गया है, ठीक है, Padmashri याद रखेंगे आप लोग। सोनू निगम, इनको कला के क्षेत्र में महाराष्ट्र में दिया गया है। बाकी आप लोग ये नाम देख रहे हैं, ये 103 6 और इसी तरीके से हम आएंगे अपने लास्ट नाम पर, ये रहा एक सौ अट्ठाईसवां वडापलिन वार साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में मेघालय। जयंत कुमार को विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में गुजरात, ठीक है। चलिए बच्चों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करेंगे कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही इसकी पीडीएफ लेने के लिए टेलीग्राम चैनल पर अवश्य जुड़ जाएं। ये सारे नाम आपसे किसी भी परीक्षा में पूछे जाने के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। धन्यवाद। जय हिंद।